जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। सर्वपित अमावस्या 2 अक्टूबर बुधवार के दिन है। इस दिन क्या करने हैं आपको संपूर्ण नियम मैं बताऊंगी और साथ में ये पांच कार्य ज़रूर से ज़रूर करें। इस तरह से करने से आपके जीवन में जो भी परेशानियां चल रही वो अवश्य दूर होंगी और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपने इस सर्वपित अमावस्या के दिन बदलनी होती हैं, जिसे लोग गलती कर जाते हैं और बदलते नहीं हैं, इसे बदल लेना चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं सर्वपितृ अमावस्या के कुछ खास नियम जो हमें करने चाहिए। सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि ये जो सर्वपितृ अमावस्या होती है सबसे बड़ी अमावस्या होती है और बहुत ही ज़्यादा खास और विशेष भी होती है ये अमावस्या कि इस दिन हम अपने पितरों का तर्पण करते हैं। देखिए, जैसे कि सबको पता नहीं होते कई बार कि उनकी तिथि कब है, मृत्यु तिथि, और वो पुण्य तिथि नहीं जानते हैं, तो सर्वपितृ अमावस्या के दिन जो भी नहीं जानते या जो भी भूल चूक आपसे हुई है इन श्राद्ध पक्ष में, वो सर्वपितृ अमावस्या के दिन आप अपने पितरों का तर्पण करके अपनी हर गलती के लिए भूल चूक मांग सकते हैं। इसलिए कि ये जो दिन होता है उनकी विदाई का दिन होता है। तो इस दिन बहुत ही ज़्यादा खास और विशेष चीज़ ये है कि इस दिन आपसे कोई गलती ना हो जाए और जो भी इन श्राद्ध पक्षों में गलती हुई है उसके लिए आप क्षमा याचना ज़रूर से ज़रूर करें। इसलिए कि जब पितृ प्रसन्न होते हैं तो जीवन में सब मंगल होता है, नहीं तो आप कितनी भी कोशिश कर लें मंगल कार्य आपके घर के सब रुक जाते हैं, कुछ भी शुभ नहीं होता। आपके जीवन में कई सारी ऐसी परेशानियां चलती, फिर पूरे साल भर आप परेशान रहते। तो ये जो सर्वपितृ अमावस्या के दिन ज़रूर से ज़रूर आप कुछ भी करें, कैसे भी कार्य करें, मगर अपनी क्षमा याचना मांगना बिल्कुल भी मत भूलना। अब इसी दिन लग रहा है सूर्य ग्रहण, साल का आखिरी सूर्य ग्रहण है, मगर हाँ ये सूर्य ग्रहण जो लग रहा है ये भारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए कि ये सूर्य ग्रहण रात्रि में साढ़े नौ बजे लग रहा है। मगर देखिए ग्रहण का प्रभाव भी हमारे जीवन में कहीं ना कहीं रहेगा, तो आपने कुछ ऐसे भी कार्य करने हैं विशेष रूप से जिससे कि हमारे जीवन में कोई परेशानी और किसी भी ग्रहण का या इन हमारे पूर्वजों का, हमारे पितरों का किसी भी प्रकार से वो गुस्सा होके ना जाए, उनकी विदाई अच्छे से हो जाए और जो भी आपने विसर्जन करना है, जो भी पिंडदान करना है वो अच्छे से हो जाए, इसलिए कि उसके अगले दिन ही शारदीय नवरात्रि शुरू हो जाते हैं। तो ऐसा हमें इन सर्वपितृ अमावस्या के दिन क्या करना है, तो जैसे कि आप जानते हैं नहीं जानते तो भी इस दिन या जो भी लोग गया जी चले गए और जाके वहाँ पे अपने पितरों का पिंडदान कर आए, तो भी इस दिन अमावस्या के दिन अपने घर में खीर पूड़ी आप ज़रूर बनाएं। और खीर पूड़ी बनाने के साथ साथ आपने कोई भी सब्जी बना सकते हैं और उसका भोग आपने लगाना होता है, भगवान को भी लगाएं और साथ में अपने पितरों को। पांच जगह आप निकालते हैं, इसमें पांच ग्रास बोला जाता है, इसे आप निकालें और जिस भी प्रकार से पिंडदान करते हैं, ब्राह्मण को आप घर में बुला के करते हैं, जैसे भी आपके यहाँ किया जाता है आप उस तरीके से करें।
और करने के साथ मगर ये विशेष ध्यान रखें कि जब तक आप ब्राह्मण को भोज नहीं करा लेते हैं और सब कुछ आपकी नहीं हो जाता है पिंडदान वगैरह, तो आप अपने घर में किसी को भी कोई भी चीज़ आपके घर से, जैसे कि सब्जी का छिलका भी क्यों ना हो, ये सब चीज़ें आपने पहले नहीं निकालनी होती है। जब आपका सब कुछ हो जाता है तभी आप करते हैं। और इस दिन आप कपड़े भी ना धुलें और विशेषकर महिलाओं के लिए अमावस्या, जो कि ये खास अमावस्या, इसमें सर नहीं धोना चाहिए। आप अगले दिन धुल सकते हैं, जब नवरात्रि का पहला दिन है आप उस दिन सुबह धुलें। और जैसे कि इस बारी गुरुवार के दिन नवरात्रि है, तो अब कई लोगों का परहेज होता है कि हम गुरुवार के दिन बाल नहीं धो सकते हैं, तो कोई बात नहीं, जब इस तरह की स्थिति बनती है तो आप धो सकते हैं, वो निषेध तो माना जाता है, मगर आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, सबसे सरल तरीका है जो मैं हाई कई बार बताती हूँ आपको वीडियोस में कि जब ऐसी कंडीशंस हो और आपको मजबूरी में गुरुवार के दिन सर धोना, तो आप उसमें नहाने वाले पानी में हल्दी मिलाकर और फिर स्नान कर सकते हैं। इससे जो गुरुवार के दिन सर धोने का जो है वो आपके ऊपर पाप नहीं लगता है। ये कार्य तो आप ज़रूर से ज़रूर करें, मगर अमावस्या के दिन, वो भी ख़ास तौर से ये अमावस्या पे आप बाल ना धुलें, नाखून नहीं काटें और जैसे कि बालों की कटिंग वगैरह होती है, ये सब चीज़ें भी आप अवॉइड करें। ख़ासतौर से महिलाओं के लिए तो कई नियम हैं, तो वो इन चीज़ों को कर सकते हैं, कोशिश यही करें आप। और अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी लगता है तो आप शाम तक के आसपास में, मतलब दोपहर के बाद चार पाँच बजे के आसपास आप करवा सकते हैं, अगर आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मगर जब तक आपके घर के ब्राह्मण भोजन ना कर लें, आप अपने पितरों का पिंडदान ना कर लें, तब तक आप ये सब चीज़ें अवॉइड ही करें। तो ये चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। और विशेष ध्यान ये भी रखें कि जो भी आप भोजन बना रहे हैं, भोजन इस दिन ज़रूर से ज़रूर अपने घर में बनाएं, कुछ भी बनाएं। और आपने जो बनाना है, एक ये मैं आपको उपाय बता रही हूँ, उपाय समझ लीजिए, ये ये विशेष चीज़ होती है। आप बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल है, जो भी है, अब ये कि हमारे पास समय नहीं है, हम ये चीज़ें नहीं बना पाएंगे और हमें काम पे जाना है, कोई मीटिंग है, कुछ भी, आप थोड़ा सा टाइम ज़रूर निकालें। आप घर में नहीं बना पा रहे तो आप बाहर से ही ऑर्डर कर लें, कुछ भी किसी भी तरीके से आपने खाने की चीज़ें लेनी है, अगर वो भी पॉसिबिलिटीज़ नहीं है तो आप राशन का सामान भी ले सकते हैं और उससे आप कुछ पैकेट्स में बना लें, जो जितनी आपकी क्षमता हो उसके अनुसार आप वो गरीबों में बांटने से पहले कार्य ज़रूर कर लें। अपने हाथ में जल, काला तिल ले लें और थोड़े से जौ रखकर अपने पितरों का नाम लें और अपना नाम और गोत्र लेकर आपने वो जल छोड़ना है। उसके बाद आपने जो भी चीज़ ली है तो वो आप चाहे खाने की आप चीज़ हलवा पूड़ी है, खीर पूड़ी है, जो भी आपको लगता है आपने बनाया है घर में और आप उनको गरीबों को देना चाहते हैं तो आप वो चीज़ें उन्हें दान कर सकते हैं। इस दिन वस्त्रों का दान करना भी विशेष महत्व रखता है, तो आप वस्त्र भी दान कर सकते हैं। और ब्राह्मण भोज के लिए जैसे कि आजकल जैसे लोग ब्राह्मण नहीं आते हैं घरों में, आके भोजन नहीं करते हैं, तो आप मंदिर में जाके या उनके घर पे जाके आप भोजन दे सकते हैं। वैसे तो कोशिश यही करें कि ब्राह्मण को घर में बुला बुलाकर और दक्षिण दिशा मुख करके बिठाकर भोजन कराना चाहिए।
इसमें विशेष ये भी बात आती है कि ब्राह्मण का मुख दक्षिण दिशा में हो या अपना, तो मैं आपको बता दूं आपका जो अपना मुख है वो दक्षिण दिशा में होना चाहिए। इस तरह से आपने ब्राह्मण को बिठाना होता है कि जब आपका मुख हो वो दक्षिण दिशा में हो। और इस दिन आपने ब्राह्मण भोज कराने के साथ साथ आपको जैसा भी लगता है वो अगर ब्राह्मणी को भी करा रहे हैं साथ में, जैसे पंडित पंडितानी का जोड़े के साथ करा रहे हैं, तो आप उनको वस्त्र का दान अगर संभव हो तो ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। ज़्यादा नहीं कर पा रहे तो आप गमछा ही ज़रूर से ज़रूर दें। और दक्षिणा स्वरूप में देखिए, इस ये जो सर्वपिता अमावस्या के दिन जो दक्षिणा ब्राह्मण को दी जाती है उसमें हमें ग्यारह या इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक इस तरह से नहीं लेते, हम दस, बीस, पचास और सौ इस तरह से हम दक्षिणा को लेते हैं और फिर देते हैं। और इस दिन विशेष करके आप तुलसी पत्र गंगा जल में मिलाकर अपने पितरों पे थोड़ा सा छिड़काव करें, अपने घर में छिड़काव करें और जो भी आप भोजन बना रहे हो उस पर भी आप गंगा जल और तुलसी का छिड़काव करना चाहिए। और साथ में जैसे कि गाय को, कुत्ते को, कौवे को, सबके लिए आपने भोजन निकालना होता है। और इस दिन एक विशेष चीज़ जैसे कि खीर का विशेष महत्व होता है, खीर बनता है, तो एक विशेष कार्य क्या होता है कि आपने इस दिन बड़े ज़रूर बनाने होते हैं। उड़द की दाल के बड़े बनते हैं, आप चार बड़े सरसों के तेल में बना लें और उन्हें इसी तरीके से कौवे को, कुत्ते को, गाय को ज़रूर से ज़रूर खिलाना चाहिए। और जो आप हवन सा करते हैं जिसमें पिंडदान के लिए, उसमें भी आपने ये चीज़ चढ़ानी होती है। तो इस तरह से आपका संपूर्ण होता है। और गुड़ और घी का को भी मिलाया जाता है और जो एक हवन कुंड किया जाता है उसमें भी ये चीज़ें मिलाई जाती है और उसमें हवन इससे किया जाता है। इसलिए कि इस दिन हवन करना बहुत ही ज़्यादा विशेष महत्व होता है। आपने जो भी चीज़ें बनाई वो अग्नि में ज़रूर डालनी होती हैं। तो आपने इस तरह से हवन अपने घर में करना है, शुद्धि करनी है। इसलिए कि ये है जो सर्वपितृ अमावस्या है, उसके बाद आपने विदाई कर दी अपने पितरों से और गलती क्षमा याचना ज़रूर से ज़रूर मांगना चाहिए, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। आपने ब्राह्मण भोज करा दिया, सब कुछ हो जाने के बाद तब आप अपने घर से किसी भी प्रकार से कूड़ा बाहर निकालें, चाहे वो सब्जी का छिलका हो, कपड़े बिल्कुल नहीं धोने हैं। और जो गलती करते हैं दो कार्य, जैसे कि एक तो विशेष जिनके यहाँ पे जैसे कि जनेऊ पहना जाता है, तो क्या लोग करते हैं कि जनेऊ जो होता है, तो इस प्रकार से आप अपने घर में हवन इस दिन ज़रूर करें, अपने घर में गंगा जल का छिड़काव करें। और एक विशेष मैं आपको उपाय या रेमेडी समझ लीजिए, इसलिए कि इस दिन सूर्य ग्रहण भी लग रहा है तो बहुत ही ज़्यादा विशेष है। जब आप अपने पितरों का तर्पण करें तो आपने अपने हाथ में जल लेना है, उसके अंदर आपने काला तिल मिलाना है, जौ मिलाने हैं, कुश मिलानी है और ध्रुवा ज़रूर मिलानी है। इसलिए कि बुधवार का दिन बहुत ज़्यादा खास है, इसलिए कि सर्वप्रथम पूजे जाते हैं गणेश जी। और साथ में जब विघ्न बाधा जीवन में चले तो बुधवार के दिन जब पितरों का तर्पण करें तो उसमें आप अगर ध्रुवा का इस्तेमाल करते हैं तो आपके जीवन की विघ्न बाधाएं दूर होती हैं। तो आपने ये सब चीज़ें अपने हाथ में लेनी है और उसको दूसरे हाथ से ढक के क्षमा याचना मांगनी है। और क्षमा याचना मांग के आपने जो ये जल लिया हुआ है इसे ले जाकर अपने बाहर मुख्य चौखट पे भी डाल सकते हैं या सूर्यदेव को अर्घ्य दे सकते हैं हाथ से करके। इस तरह से आपने ये कार्य ज़रूर करना है, इसे बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ में जैसे कि मैंने आपको सारे उपाय, रेमेडी, छोटी छोटी चीज़ें बताई हैं जो ध्यान रखने वाली हैं। और जैसे कि मैं जनेऊ के लिए आपसे बात करी थी कि जनेऊ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब हम सर्वपिता अमावस्या के दिन ये जो श्राद्ध पक्ष चल रहे होते हैं, हम जनेऊ पहन के रखते हैं। जैसे जिनके यहाँ पे ये रिवाज है या जो जनेऊ पहनते हैं पुरुष, तो उनके लिए खास तौर से ये जो अमावस्या के बाद आप चाहे उसी दिन जब आपका पिंडदान वगैरह जो भी आप चीज़ें कर चुके हैं, उसके बाद आपको जनेऊ ज़रूर बदलना होता है। अगर नहीं आप उस दिन बदल रहे तो आपने नया जनेऊ प्रतिपदा तिथि, नवरात्रि, जैसे कि अगले दिन ही नवरात्रि तिथि होती है, उस प्रतिपदा तिथि, तो आपने उस दिन नया जनेऊ पहनना होता है। और दूसरा खास तौर से महिलाओं के लिए भी कि इन श्राद्ध पक्षों में आपने जो चूड़ियाँ पहनी होती हैं उन्हें आपने बदलना होता है। तो आप नई चूड़ियाँ जैसे नवरात्रि के पहले दिन माँ को अर्पण करें और उसके बाद खुद भी आप नई चूड़ियाँ पहनें। इन दो चीज़ों को ज़रूर बदलना चाहिए और नई चीज़ें धारण करनी चाहिए। नवरात्रि पे आप कर सकते हैं, नहीं तो आपकी जब पूजा हो जाती है पितरों की, उसके बाद भी आप इन्हें धारण कर सकते हैं। इन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान रखें। और जैसे कि अगले दिन है नवरात्रि, तो मैं एक वीडियोस में आपको ज़रूर शेयर करूँगी किस प्रकार से आपने कलश स्थापना करनी है और क्या-क्या पूजा आराधना विशेष रूप से करनी है। मगर ये सर्वपिता अमावस्या के दिन ये गलतियाँ बिल्कुल ना करें। और इस दिन रात्रि में पांच दीपक का भी विशेष उपाय है जिसे आपने जलाना है। आप आटे के ले लें, मिट्टी के ले लें, उनमें लंबी बातियाँ बनाएं, सरसों का तेल डालें या तो फिर तिल का तेल डालें। अब जैसे कि पहला दीपक आपने कहाँ जलाना है, अपने मंदिर में प्रज्वलित करेंगे। दूसरा आप अपने रसोई घर में जलाएंगे। तीसरा आप अपनी चौखट पे जलाएंगे। और चौ तीन आपके होगी। चौथा जो आपने जलाना है तुलसी के पौधे के पास जलाना है। और एक पांचवा जो आपने दीपक जलाना है वो पीपल के वृक्ष के पास जलाना है। इस तरह से ये पांच दीपकों का खास विशेष उपाय करना है। और संभव हो सके तो देखिए इस दिन जो दीपक लें थोड़े बड़े लें और एक दीपक आप अलग से रात में, मतलब कि आप ये सूर्यास्त के बाद ही एक बड़ा दीपक आपने लेना है, आटे का बना लें एक मुखी दीपक, और उसे अपने घर की दक्षिण दिशा में जलाएंगे। मगर इस दीपक को कैसे जलाना है ये भी मैं आपको बता दूं। आपको एक पान का पत्ता लेना, पान के पत्ते के ऊपर आपने इस दीपक को रखना है और इस दीपक को रख कर आपने दक्षिण दिशा में मुख करके इस दीपक को जलाना है। और कम से कम कोशिश करें कि ये दीपक लंबा पूरी रात भर जल सके, जैसे कि जब आपके पितृ जा रहे हैं तो उनको रास्ते में अंधेरा ना दिखे और अच्छे से वो पितृलोक चले जाएं। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, दीपक जलाना बिल्कुल भी ना भूलें। उनके रास्ते में किसी भी प्रकार से कोई अड़चने नहीं आने चाहिए, अंधेरा ना हो और उनको क्लियर अपना रास्ता दिखे, इस चीज़ का ध्यान रखें। और विशेष जो ये गलती करते हैं लोग, जैसे कि जब मैंने अभी पहले आपको बताया था कि ब्राह्मण भोज जो नहीं कर पा रहे हैं, नहीं आते हैं, तो हम कच्चा जिसे कि सीधा बोलते हैं और आप कच्ची सारी चीज़ें देते हैं, तो उसमें आप आटा, चावल सब्जियां होती हैं आपकी, जो जो चीज़ें दी जाती है, दाल दी जाती है, उड़द की दाल का दान किया जाता है और काले तिल ज़रूर देने चाहिए, साथ में चीनी गुड़ ज़रूर दें और दूध आपने देना, मतलब कि खीर, मतलब हर चीज़ के हिसाब से तेल आपने ज़रूर देना होता है, सरसों का तेल, मसाला उसमें रखेंगे, हल्दी ज़रूर रखेंगे और एक विशेष चीज़ जो नमक, कई बार ना सीधा तो सब दे देते हैं मगर उसमें नमक रखना भूल जाते हैं। नमक बिगड़ दिए वो सीधा संपूर्ण नहीं माना जाता, तो आपने नमक का एक छोटा पैकेट ज़रूर से ज़रूर उसमें रखना होता है। तो इस प्रकार से आप दें और जब देते समय उसमें आप दस रुपये, बीस या तो पचास, जो भी आपकी क्षमता है वो दक्षिणा ज़रूर रखकर ब्राह्मण को दे और एक गमछा ज़रूर रखे जैसे वस्त्र के रूप में। तो ये होता है कंप्लीट संपूर्ण तरीके से किसी के ब्राह्मण के लिए सीधा निकालना। तो अगर आप सीधा दे रहे हैं तो आप इस तरीके से निकाल कर सीधा पकड़ाएं, ऐसे नहीं कि आपने खाली आटा दे दिया, आपने खाली चावल दे दिया। तो इस तरह से ना देखें, आप सारी चीज़ें निकालें और फिर दें। और इस दिन देखिए जो भी पॉसिबिलिटीज़ हो ना, आपसे गलती ना हो, तो इस दिन विदाई का समय होता है, आपके हाथों से कोई जीव जंतु, कोई कीटाणु, कोई कीड़े ऐसे मरे नहीं और कोई भी आपके दरवाजे पे आए तो खाली हाथ उसे आप मत भेजिए, उसे कुछ खिला के पिला के ज़रूर भेजिए। पता नहीं किस भेस में आपके जो बुज़ुर्ग हैं, आपके जो पितृ हैं वो आए हैं, या आपको रास्ते में भी कोई मिल जाए, देखिए पैसे नहीं देने हैं आपने, उनको पानी या कुछ खाने की चीज़ देनी है। विशेष करके इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। इन आ, मतलब कि सर्वपितर अमावस्या के दिन कोई गलती ना हो, कोई कीड़े मकोड़े आप नहीं मारे, कोशिश ये करें, ध्यान रखें इन सब चीज़ों का। छोटी छोटी चीज़ें अगर आप ध्यान रखते, देखिए किस भेस में आ रहे हैं ये आपको नहीं पता है। कोई भी आपके द्वार पे आए तो आपने उन्हें खाली नहीं देना है। अगर आप ऑफिस, और वैसे तो इस बारी दो अक्टूबर के दिन है तो छुट्टी का दिन है, सभी घर में रहेंगे तो जाने का तो ऐसा कहीं है नहीं। अगर इनके साथ जाते हैं तो आप अपने पर्स में या अपने पास पानी की बॉटल या बिस्किट ऐसी चीज़ें ज़रूर रखें और कोई मिल जाए तो आप उनको ज़रूर से ज़रूर दें। और अपने घर में रात्रि में चौखट पे जब सोने लगे तब आप थोड़ा सा चावल और उस पर कपूर रखकर जला दें। अगले दिन उन चावलों को आप आ, किसी भी पार्क में, ग्राउंड में पक्षियों के लिए डाल सकते हैं। और एक उपाय जो मैंने आपके साथ शेयर किया था कि पूरे हमने श्राद्ध पक्ष में 500 ग्राम चावल लेके उस पर रोज़ दीपक जलाते थे दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके। अब उन चावलों का क्या करना है ये भी एक प्रश्न है। तो मैं आपको बता दूं कि आपने जो दीपक इस पे जला रहे थे आपने उसी प्रकार से इस दीपक को जलाना है। उस दीपक को ये नहीं कि आप जो जो कर रहे थे स्किन, तो उसके लिए आपको मैं ये बता दूं कि अगले दिन ही आपने क्या करना है कि इन चावलों को आपने किसी भी पार्क में या किसी भी पेड़ के नीचे पक्षियों के लिए छोड़ के आना है। बस ये जो आप कर रहे थे इस तरह से आपने इस उपाय को पूरा कर लेना है।
आगे कुछ और विशेष चीज़ें रहेंगी जो नवरात्रि से जुड़ी होंगी, उसके लिए वीडियोस को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसलिए कि मैं हमेशा कुछ खास ऐसी जानकारी हमेशा लेकर आती हूँ। और जी अब मुझे इजाज़त दीजिए, सभी का दिन मंगलमय हो और आपके पितृ सदैव आपके ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बना के रखें, ईश्वर की कृपा दृष्टि आपके ऊपर सदैव बनी रहे। आप कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव ज़रूर लिखिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे कुछ खास ज्योतिष उपाय के साथ में।